अगर आप भी MPSI, MP constable, RRB NTPC, MPPSC और आरआरबी जूनियर इंजीनियर की ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं तो आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एमपी परीक्षा ऐप को डाउनलोड करके हमारे promo code S A I M G O V four zero को यूज करके 40% तक की छूट प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम आप सभी का हमारे साईं बाबा इन्फोटेक चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, मध्य प्रदेश एजुकेशन पोर्टल के ऑफिशियल पेज है। यहाँ पर आप देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षक के नियोजन संबंधी एक आदेश को जारी किया गया है। इसके साथ में उच्च माध्यमिक शिक्षक के नियोजन संबंधी भी आदेश जारी किया गया है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं उच्च माध्यमिक शिक्षक के संबंध में क्या आदेश जारी किया गया है। इस आदेश में कहा गया है, विषयांतर्गत संदर्भित पत्र के द्वारा प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया जारी की गई है। उक्त निर्देश के अनुक्रम में मध्य प्रदेश राज्य स्कूल शिक्षा शैक्षणिक संवर्ग सेवा शर्तें भर्ती नियम 2018 के तहत उच्च माध्यमिक शिक्षक के नियोजन की कार्रवाई आरंभ की जाना है। स्कूल शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन विकास खंडों में उच्च माध्यमिक शिक्षक के नियोजन के लिए निम्नलिखित निर्देशों के अनुसार कार्रवाई की जाए, जिसमें पहले पॉइंट पर कहा गया है, स्कूल वार स्वीकृत पदों के विरुद्ध रिक्त पदों की प्रविष्टि एवं सत्यापन, सीधी भर्ती के पदों के आकलन हेतु mponline द्वारा सॉफ्टवेयर में विषयवार रिक्तियों के सत्यापन एवं अपडेशन का मॉड्यूल जिला शिक्षा अधिकारी के जी टू जी लॉगिन पर उपलब्ध कराया गया है। रिक्तियों का अपडेशन जिला स्तर पर किया जाएगा। जिला स्तर पर रिक्तियों के अपडेशन के लिए जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा प्रत्येक हाई एवं हायर सेकेंडरी स्कूल के प्रचार को अपनी शाला के शिक्षक उपस्थिति रजिस्टर एवं उनके विषय की जानकारी के साथ आमंत्रित किया जाएगा। मॉड्यूल में शालावार एवं विषयवार रिक्तियां दी गई हैं, जिसे संबंधित शाला प्रमुख द्वारा प्रस्तुत दस्तावेज, उपस्थित रजिस्टर, संबंधित के नियुक्ति आदेश में उल्लेखित विषय तथा संबंधित संस्था से वेतन आहरण की स्थिति का परीक्षण कर कार्यरत व्यक्तियों की जानकारी को अपडेट किया जाएगा। पुनः स्पष्ट किया जाता है कि संबंधित शिक्षक द्वारा पढ़ाए जा रहे विषय के आधार पर उसे उस विषय में कार्यरत नहीं माना जाएगा, अपितु नियुक्ति पदोन्नति आदेश में उल्लेखित विषय में ही कार्यरत माना जाएगा। शालावार विषयवार जानकारी के अपडेशन के बाद उसका प्रिंट आउट निकालकर संबंधित प्रचार अपने हस्ताक्षर से प्रमाणीकरण करेंगे, जिसे जिला स्तर पर नस्ती में सुरक्षित रखा जाएगा। सभी शालाओं में विषयमान से कार्यरत व्यक्तियों की जानकारी की प्रविष्टि पूर्ण हो जाने के बाद जिला स्तर की कुल स्वीकृत एवं कार्यरत तथा रिक्तियों की जानकारी प्रदर्शित होगी। तदुपरांत कुल कार्यरत व्यक्तियों की संख्या में से कितने शिक्षक सीधी भर्ती से एवं कितने शिक्षक पदोन्नति से पदस्थ हैं, उसकी जानकारी ग्रेडेशन लिस्ट से जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा अंकित की जाएगी। उसका प्रिंट निकालकर हस्ताक्षरित कॉपी राज्य कार्यालय को 25 मार्च 2019 को ईमेल से भेजी जाएगी। अतः जिला स्तर पर स्कूल वार रिक्तियों के अपडेशन एवं सत्यापन का कार्य 25 मार्च 2019 तक पूर्ण करें। स्वीकृत पदों की संख्या वर्ष 2013 में राज्य शासन द्वारा जारी सेटअप के आधार पर नामांकन तथा स्कूलवार विषयवार पदों की संख्या के आधार पर तय की गई है। कार्यरत एवं रिक्तियों संबंधी कार्य के दौरान किसी स्कूल को स्वीकृत पदों की संख्या के संबंध में कोई आपत्ति हो तो संबंधित शाला के प्राचार्य विषयमान से नामांकन के साथ औचित्यपूर्ण प्रस्ताव जिला शिक्षा अधिकारी को प्रस्तुत करेंगे। जिला शिक्षा अधिकारी संबंधित स्कूल के लिए आवश्यक स्वीकृत पदों की संख्या के प्रस्ताव को अपने अभिमत एवं औचित्य के साथ संचालनालय को प्रेषित करेंगे। परीक्षण के उपरांत आवश्यकता होने पर स्वीकृत संख्या में परिवर्तन किया जाएगा, जिसकी सूचना mponline को दी जाएगी। तदुपरांत पोर्टल पर संशोधन राज्य स्तर से ही किया जाएगा। संचालनालय स्तर पर जिले से प्राप्त रिक्तियों के आधार पर संकलन किया जाकर उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए लोक शिक्षण संचालनालय के स्तर से विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसके साथ में ऐसे अतिथि शिक्षक जिन्होंने वर्ग दो में फॉर्म भरा है, उनके लिए यहाँ पर आदेश में कहा गया है, अतिथि शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र के लिए आपको क्या करना होगा। तो यहाँ पर कहा गया है, भर्ती नियम 2018 के नियम के तहत शैक्षणिक संवर्ग अंतर्गत सीधी भर्ती के शिक्षकों के पदों के लिए उपलब्ध रिक्तियों की 25 प्रतिशत रिक्तियां अतिथि शिक्षक वर्ग के लिए आरक्षित की जाएंगी, जिनके द्वारा न्यूनतम तीन शैक्षणिक सत्रों में एवं न्यूनतम 200 दिवस शासकीय विद्यालयों में अतिथि शिक्षक के रूप में अध्यापन कार्य किया गया है। अतः अतिथि शिक्षक के लिए प्रमाण पत्र की आवश्यकता होगी। इस हेतु अनुभव प्रमाण पत्र एजुकेशन पोर्टल से संबंधित अतिथि शिक्षक की शाला में उपस्थिति एवं मानदेय भुगतान देयकों के आधार पर जनरेट किया जाएगा। तो यहाँ पर सभी अतिथि शिक्षक ध्यान दें, उन सभी को अनुभव प्रमाण पत्र की आवश्यकता होगी और वो जो अनुभव प्रमाण पत्र होगा वो एजुकेशन पोर्टल में अतिथि शिक्षक की जो शाला में उपस्थिति है और उनका जो मानदेय है उस मानदेय के भुगतान के आधार पर जनरेट किया जाएगा। आगे आदेश में कहा गया है, एजुकेशन पोर्टल से वेतन व्यवस्था होने के पूर्व की अवधि मतलब 2009 के पूर्व में कार्यरत अतिथि शिक्षक जिन्हें चेक के माध्यम से मानदेय भुगतान किया गया है के अनुभव की प्रविष्टि संकुल प्रचार द्वारा पोर्टल पर की जाएगी। अब चलिए जान लेते हैं अतिथि शिक्षक के लिए अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया क्या है। तो अतिथि शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र प्राप्त करने के इच्छुक आवेदकों को सर्वप्रथम स्वयं को बायोमेट्रिक या फिर ओटीपी प्रक्रिया द्वारा आधार नंबर सत्यापित करते हुए आधार लिंक कराना होगा। विभिन्न वर्षों में कार्यरत अतिथि शिक्षकों की सूची पब्लिक डोमेन पर प्रदर्शित होगी, जिसमें जिला, विकासखंड, डाइस कोड, स्कूल का नाम, गेस्ट आईडी, अतिथि का नाम, जेंडर, जन्म तिथि, अतिथि शिक्षक किस वर्ग में है इत्यादि जानकारी प्रदर्शित होगी। अतिथि शिक्षक सत्रवार एवं विद्यालयवार उपस्थिति सत्यापन पत्रक एजुकेशन पोर्टल से डाउनलोड करेंगे। यदि किसी अतिथि शिक्षक ने छह सत्रों में कार्य किया है तो उसके छह सत्यापन पत्रक डाउनलोड होंगे। उपस्थिति सत्यापन पत्रक को संबंधित संस्था प्रमुख उपस्थित पंजी एवं संकुल प्रचार मानदेय भुगतान देयक से मिलान कर सत्यापन करेंगे। उपस्थित सत्यापन पत्रक में दिए गए संशोधन को संकुल प्रचार द्वारा अपडेट करने के पश्चात लॉक किया जाएगा। उक्त कार्रवाई पूर्ण होने के पश्चात लॉक किए गए प्रकरण जिला शिक्षा अधिकारी के लॉगिन आईडी पर प्रदर्शित होने लगेंगे, जिसे जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा रिकॉर्ड से चेक कर लॉक किया जाएगा। उक्त प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात पोर्टल जनरेटेड बार कोडेड अनुभव प्रमाण पत्र जनरेट हो जाएगा, जिस पर संस्था प्रमुख तथा संकुल प्रचार द्वारा हस्ताक्षर किए जाएंगे एवं जिला शिक्षा अधिकारी के प्रति हस्ताक्षर के उपरांत उक्त प्रमाण पत्र मान होगा। उपरोक्तानुसार कार्रवाई पूर्ण होने के पश्चात राज्य शासन के आदेश दिनांक 28 आठ 2018 के अनुक्रम में आगामी कार्रवाई की जाएगी। तो यहाँ पर कुल मिलाकर बात यह है कि मैंने आपको पिछले वीडियो में जानकारी दिया था कि वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन में अतिथि शिक्षकों की भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। अब यह रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद क्या प्रक्रिया की जाएगी, इसके बाद वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग ने आयुक्त लोक शिक्षण, संयुक्त संचालक लोक शिक्षण और समस्त जिला शिक्षा अधिकारी को आदेश दिया गया है कि आगे की वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को कैसे किया जाना है। इसके साथ में ऐसे अतिथि शिक्षक जिन्होंने पहले भी पढ़ाया हुआ है उनको अनुभव प्रमाण पत्र बनवाना होगा, तो वो अनुभव प्रमाण पत्र कैसे बनाया जाएगा उसकी प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर बात करें माध्यमिक शिक्षक की या फिर उच्च माध्यमिक शिक्षक की, दोनों का आदेश सेम है, दोनों में एक ही बातें कही गई हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है या फिर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।